पूरे वर्ल्ड का पॉपूलेशन है 7.7 बिलियन और उन में से लगबग आधा पॉपूलेशन एस्मार्टफोन यूज करता है। आज इसकी मदद से हम कई काम बहुत ही जल्दी और आसानी से कर पाते हैं। लेकिन गेम्स और सोसल मेरिया के आजाने से कई लोग इसके एडिक्टिद हो चुके हैं। कभी नहीं साप करते हों So, phone पर germs accumulate यानि की जमा होता रहता है Mobile phone पर E.coli जैसे खतरनाक बेक्टिरिया भी हो सकता है So, यदि आप जैदा देर तक phone के संपर्क में रहोगे तो ये germs आपको हानी पहुचा सकते हैं इसका solution या है कि अप अपने phone को regularly अच्छी तरह से साप कर दिया करें जिस तरह आप अपने होथो को करते हों जिसके कारण ये germs मर जाएंगे Number 2 जब हमें smart phone को रात में यूज करते हैं तो इससे निकलने वाली blue light हमारे सरीर में मेलाटोनिन हार्मोन पर ड्यूस नहीं होने देता है मेलाटोनिन हार्मोन ही हमें सोने में मदद करता है और ये cancer और दूसरे कई बिमारियों को हमारे सरीर में बढ़ने से रोकता है तो phone से निकलने वाली blue light से हमें insomnia और cancer हो सकता है इसका solution या है कि आप सोने से दो घंटे पहले ही अपने smartphone को यूज करना बन कर दे और अगर आप रात को phone यूज करते भी हो तो blue light filter करने बाले apps का यूज करे ये आपके phone के light में से blue light को हटा देगा जिससे आपका body melatonin produce करना शुरू कर देगा और आप ठीक से सो पाओगे नमबर 3, WHO के अनुसार smartphone से निकलने वाली radiation brain cancer का करन बन सकता है आज तक ऐसा कोई भी proof नहीं है जो कि या साबित करता हो कि smartphone से cancer होता है लेकिन इससे ये भी साबित नहीं होता है कि इससे brain cancer नहीं हो सकता तो अगर आप इससे बचना चाहते हो तो smartphone को बात करते समय उसका speaker यूज करे या फिर earphone का यूज करे नमबर 4, लोग अपने कानू में headphone लगा कर अधिक volume में गाने सुनते हैं इससे हमारे सुनने की छमता कम हो सकती है तो इससे आप बचे अगर आप headphone लगा कर गाने सुनते भी हो तो आपको कम से कम volume में सुनना चाहिए नमबर 5, जब आप अपने phone को सिर जुका कर अधिक देर तक यूज करते हो तो इससे आपको काफी दर्द जेलना पर सकता है आपको नर्व पेन भी हो सकता है सो इससे बचने के लिए हर 10 या 20 मिन्टों के बान बरेक ले या फिर आप अपने phone को अपने सिर से उपर करके यूज कर सकते हो नमबर 6, कई results में या सामने आया है कि smart phone को अधिक देर तक यूज करने से depression और stress फिल होता है सो smart phone को अधिक देर तक यूज ना करें इसे बस अपने कामों के लिए ही यूज करें नमबर 7, smart phone के कारण हमारा attention span कम हो चुका है यानि कि हम किसी काम पर focus नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमें phone से आने बाली notification इस्ट्रेक्ट करती है इससे हमें उन कामों को करने में अधिक समय भी लगता है और ठीक से हो भी नहीं पाता है सो इसका solution या है कि काम करते समय अपने phone से दूरी बना कर लखे स्मार्टफोन हमारे लिए एक लाबदायक बस्तू है यहानी हमें तब पहुंचाती है जब हम इसका access यूज़ करना शुरू कर देते हैं तब समार्टफोन को हम नहीं बलकि समार्टफोन ही हमें control कर रहा होता है सो समार्टफोन को सिर्फ अपने कामों के लिए ही यूज़ करें इसमें बेकार के time और पैसे ना खर्च करें